Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में GIC lecturer sociology practice set number 17 को सॉल्व करेंगे। ये practice set बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज के हमारे practice set number 17 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, निम्न में से कौन से वर्ग सामाजिक स्तरीकरण की मूल प्रणालियां हैं? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है दासता, जाति, वर्ग तथा गांव। ऑप्शन नंबर बी है दासता, जाति, वर्ग तथा जागीर। ऑप्शन नंबर सी है दासता, जाति, वर्ग तथा नगर और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी दासता, जाति, वर्ग तथा राज्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि दासता, जाति, वर्ग तथा जागीर। टीबी बोटोमोर ने सामाजिक स्तरीकरण की मूल प्रणालियां दासता, जाति, वर्ग तथा जागीर को जो है बताया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन किंग्सले डेविस के सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत का आलोचक है? ऑप्शन नंबर ए है Louis Dumont, option number B है M M Toulmin, option number C है रॉबर्ट मर्टन और लास्ट है option number D Talcott Parsons. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि एम एम ट्यूमिन। किंग्सले डेविस के सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत के आलोचक एम एम ट्यूमिन है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, क्षेत्रीय असमानताओं के संकेतक निम्नलिखित में से कौन से हैं? पहला दिया गया है प्राकृतिक संसाधन, दूसरा दिया गया है कुशल जनशक्ति, तीसरा दिया गया है जनसंख्या का आकार और चौथा है सत्तारूढ़ राजनीतिक दल। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पे जो कूट दिया गया है इसी की सहायता से हमें सही उत्तर का चुनाव करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्राकृतिक संसाधन, कुशल जनशक्ति और जनसंख्या का आकार। प्राकृतिक संसाधन, कुशल जनशक्ति, जनसंख्या का आकार क्षेत्रीय असमानताओं के संकेतक हैं। असमानता का तात्पर्य एक समाज के व्यक्तियों के जीवन अवसर तथा जीवन शैलियों की विविधता से है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण की प्रणाली में सामाजिक पद कुछ गुणों पर आधारित हो सकते हैं, जैसे ऑप्शन नंबर ए है वंशगत हो या सामाजिक रूप से निर्मित हो, ऑप्शन नंबर बी है आरोपित हो या अधिग्रहित हो, ऑप्शन नंबर सी है अधिग्रहित हो या सामाजिक रूप से निर्मित हो और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी आरोपित, अधिग्रहित या निर्मित हो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आरोपित हो, अधिग्रहित हो या निर्मित हो। ठीक है, सामाजिक स्तरीकरण की प्रणाली में सामाजिक पद कुछ गुण कुछ गुणों पर आधारित हो सकते हैं, जैसे कि आरोपित, अधिग्रहित या निर्मित हो। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, जात के अध्ययन में सामाजिक स्तरीकरण के वेबरवादी प्रारूप यानी कि मॉडल का उपयोग किसने किया है? ऑप्शन नंबर ए है एस सी दुबे ने, option number B M N Srinivas ने, ऑप्शन नंबर सी है टी एन मदान ने और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी आंद्रे बैतेई ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आंद्रे बैतेई ने। आंद्रे बैतेई ने दुर, दुर्खीम की तुलनात्मक विधि के बाद मैक्स वेबर की विधि को लेते हैं। यह भी तुलनात्मक विधि है। अपनी तुलना के लिए जो है वेबर दुनिया के पांच बड़े धर्मों को लेते हैं। उन्होंने तुलनात्मक ढंग से जो है प्रोटेस्टेंट धर्म को, को जो है आधार आधारों को जो है देखा और पाया कि इस धर्म में ऐसी आत्मा यानी कि स्पिरिट है जिसने पूंजी को विकसित किया और इसी को आधार मानकर वैतेल ने तुलनात्मक विधि का प्रयोग करके वेबरवादी प्रारूप यानी कि मॉडल को जाति व्यवस्था के अध्ययन में जो है प्रयुक्त किया है। कास्ट क्लास एंड पावर में आंद्रे वैतेई ने वेबर मॉडल को जो है व्यवहार में लाया है तथा जात को प्रस्थित समूह बताया है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाज स्तरीकरण आधारित है। पहला दिया गया है शक्ति, दूसरा दिया गया है संपत्ति, तीसरा दिया गया है स्थित और चौथा दिया गया है सत्ता। तो यहाँ पे कूट दिया गया है, इन्हीं की सहायता से हमें सही उत्तर का चुनाव करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि एक, दो, तीन और चार, यानी कि ये चारों ही जो है सामाजिक स्तरीकरण आधारित है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, स्तरीकरण के व्यवहारिक विश्लेषण का सिद्धांत किसने दिया है? ऑप्शन नंबर ए के डेविस ने, option number B J Parsons ने, option number C A Durkheim ने और लास्ट है option number D M Weber ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि के डेविस ने। स्तरीकरण के व्यवहारिक विश्लेषण का सिद्धांत के डेविस ने दिया है। इन्होंने अपनी पुस्तक some principles of social social stratification में स्तरीकरण के प्रकार्यात्मक सिद्धांत का विश्लेषण किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, वेबर के वेबर का स्तरीकरण का सिद्धांत मार्क्स के सिद्धांत से भिन्न है क्योंकि वेबर ने इसमें एक अतिरिक्त संरचनात्मक वर्ग को जोड़ दिया। ऑप्शन नंबर ए है वर्ग, ऑप्शन नंबर बी है संपदा, ऑप्शन नंबर सी है स्थित यानी कि स्टेटस समूह और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी बौद्धिक समूह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि स्थित यानी कि स्टेटस समूह। ठीक है, मार्क्स वैज्ञानिक साम्यवाद के जनक थे। वेबर का स्तरीकरण का सिद्धांत मार्क्स के सिद्धांत से भिन्न है क्योंकि वेबर ने इसमें एक अतिरिक्त संरचनात्मक वर्ग यानी कि स्थित स्टेटस समूह को जो है जोड़ दिया था। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी practice set हैं उन सभी के PDF अवेलेबल हैं, जिसे आप जो है वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, मैं आपको इन्फॉर्म करता हूँ कि आप लोगों के लिए GIC, GIC special mock test हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों के लिए रेगुलर शाम को साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे के बीच में जो है प्रोवाइड किया जाता है। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए जितने भी मॉक टेस्ट हैं उन सभी को आप ऑलरेडी दे पाएंगे। और ये मॉक टेस्ट जो आप लोगों के लिए कंडक्ट करवाए जाते हैं ये बिल्कुल फ्री है, यानी कि इसका आप लोगों से कोई भी कॉस्ट नहीं लिया जाता है, यानी कि आप लोग मॉक टेस्ट को बिल्कुल जो है फ्री में दे सकते हैं। ठीक है, इससे आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और साथ ही साथ फ्रेंड्स जो इसका जीएस का पोर्शन है, यानी कि GIC लेक्चरर में जो 40 क्वेश्चन आपके लिए जो है पूछे जाने वाले हैं जीएस के पोर्शन से, ये जो है आज शाम को 5 बजे इसका practice set number 3 provide करा दिया जाएगा, तो आप लोग उसको भी जरूर सॉल्व करिएगा, आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। ठीक है, और फ्रेंड्स मैं आपको एक ज़रूरी बात इन्फॉर्म करनी थी कि संडे को आप लोगों के लिए एक फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो है कंडक्ट करवाया जाएगा, जो कि बिल्कुल एग्जाम के बेस पे होगा, यानी कि 120 क्वेश्चन का एक full length mock test Sunday को जो है, यानी कि प्रत्येक संडे को प्रोवाइड किया जाएगा। और रेगुलर जो आप लोगों को प्रोवाइड किया जाता है मॉक टेस्ट वो ऑलरेडी ऐसे रेगुलर जो है चलता रहेगा। ठीक है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ, वहाँ पे आप लोगों के लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, जहाँ से आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही नहीं है? नीचे दिए गए कूटों की सहायता से उत्तर दें। पहला दिया गया है सामाजिक स्तरीकरण की वर्ग व्यवस्था को बंद व्यवस्था समझा जा सकता है। दूसरा दिया गया है इसे खुली व्यवस्था समझा जा सकता है। तीसरा दिया गया है वर्ग व्यवस्था में व्यक्ति सामाजिक सोपान तंत्र में ऊपर या नीचे नहीं जा सकता है। और चौथा दिया गया है वर्ग व्यवस्था को सामान्यतः सामाजिक गतिशीलता द्वारा पृथक किया जा सकता है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नीचे दिया गया कूट है, इसी की सहायता से हमें सही उत्तर का चुनाव करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 2 और 4, यानी कि इसे खुली व्यवस्था समझा जा सकता है और वर्ग व्यवस्था को सामान्यतः सामाजिक गतिशीलता द्वारा पृथक किया जा सकता है। ठीक है, वर्ग को खुली व्यवस्था समझा जा सकता है क्योंकि यह सामाजिक एवं आर्थिक आधारों पर व्यक्त समूहों को अलग-अलग पहचान देती है। चूंकि वर्ग में स्वतंत्र स्तरीकरण पाया जाता है, इसलिए इन वर्गों के सदस्य सामाजिक एवं आर्थिक आधार पर एक वर्ग से दूसरे वर्ग में आना जाना जो है कर सकते हैं, अर्थात वर्ग व्यवस्था को सामान्यतः सामाजिक गतिशीलता द्वारा पृथक किया जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण की प्रकार्यात्मक उपयोगिता निम्नांकित में से कौन सी नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है यह अवसर प्रदान करने में सहायक सहायता करती है। ऑप्शन नंबर बी है यह तीव्र संघर्ष की भावना विकसित करती है। ऑप्शन नंबर सी है यह समाज में प्रत्येक का उत्तरदायित्व निश्चित करने में सहायता करती है। और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी, यह समाज में अनुपयुक्त व्यक्तियों की पहचान करने में सहायता करती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यह तीव्र संघर्ष की भावना को विकसित करती है। सामाजिक स्तरीकरण की प्रकार्यवादी उपयोगिता यह बताती है कि समाज में जो कुछ भी चल रहा है वह समाज में अपना जो है प्रकार दे रहा है, अर्थात वह उपयोगी है।
सामाजिक स्तरीकरण की प्रकारवादी व्याख्या सर्वप्रथम किंग्सले डेविस तथा विल्बर्ट मूर ने अपनी पुस्तक में किया है। डेविस और मूर के अनुसार समाज में जो व्यवस्था कार्य करती है वह सदैव अपने प्रकार अर्थात सकारात्मक परिणाम ही जो है देती है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा सिद्धांत हमें विश्वास दिलाता है कि जाति प्रथा मानवीय नहीं वरन दिव्य मूल की है? ऑप्शन नंबर ए प्रजातिगत सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी राजनीतिक सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी पेशा संबंधी या व्यावसायिक सिद्धांत और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी पारंपरिक सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पारंपरिक सिद्धांत। भौतिकी उत्पत्ति का पारंपरिक सिद्धांत जात की उत्पत्ति को मानवीय न मानकर दिव्य मानती है। यह सिद्धांत प्रमुख रूप से प्राचीन धर्म ग्रंथों पर आधारित है। हिंदू धर्म का सबसे प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद के पुरुष सूक्त में एक मंत्र है जिसका तात्पर्य है कि ब्राह्मण ब्रह्म के मुख से, क्षत्रिय बहु से, वैश्य जंघा तथा उदर से जो है तथा शूद्र जो है पैर से उत्पन्न हुए हैं। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक वर्ग के लिए निम्नांकित में से कौन सा अनिवार्य है? पहला दिया गया है ऑप्शन नंबर ए वर्ग के सदस्य के मध्य समानता, ऑप्शन नंबर बी है जो सामाजिक स्थिति यानी कि परिस्थिति के निम्नमत सोपान पर है उनके सापेक्ष उच्चता, ऑप्शन नंबर सी है जो परिस्थिति के ज्यादा उच्च सोपान पर है उनके सापेक्ष निम्नता और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी यानी कि वर्ग के सदस्यों के मध्य समानता। वर्ग भी सामाजिक स्तरीकरण का एक सार्वभौमिक स्वरूप है। विश्व में कोई भी ऐसा समाज नहीं है जहां वर्ग न पाया जाता हो। वर्तमान समाज में वर्ग स्तरीकरण का प्रमुख स्वरूप हो गया है। मार्क्स व्यक्ति को सामाजिक प्रणाली प्राणी के स्थान पर वर्ग प्राणी कहना अधिक उपयुक्त मानते हैं। वर्ग भी समाज में आदिकाल से प्रचलित रहा है। आयु, लिंग, शिक्षा, आय आदि के आधार पर वर्ग बनते रहे हैं। वर्ग की एक प्रमुख विशेषता है कि इसके निर्माण का आधार जन्म जन्म जो है नहीं है। आगबर्ण एवं निपकाप ने कहा है कि सामाजिक वर्ग ऐसे व्यक्तियों का योग है जिनकी एक दिए हुए समाज में अनिवार्य रूप से समाज समान जो है सामाजिक स्थिति होती है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन समाजशास्त्रीय अवधारणा सामाजिक असमानता से बहुत निकट से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है सामाजिक स्तरण, ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक विभेदीकरण, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक गत्यात्मक और ऑप्शन नंबर डी है सामाजिक नियंत्रण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सामाजिक स्तरण। किसी सामाजिक व्यवस्था में प्रतिष्ठा, प्रभाव, शक्ति, संपत्ति तथा सुविधाओं आदि की भिन्नता के आधार पर परिस्थितियों एवं भूमिकाओं की एक अपेक्षाकृत अस्थायी श्रेणीबद्धता को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। सामाजिक स्तरण समाजशास्त्रीय अवधारणा सामाजिक असमानता से बहुत निकट से संबंधित है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा खुली स्तरीकरण व्यवस्था का संकेत है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है निर्जातिका, ऑप्शन नंबर बी है जाति, ऑप्शन नंबर सी वर्ग और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी धर्म। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि वर्ग। वर्ग व्यवस्था आधुनिक औद्योगिक समाजों यानी कि खुले समाजों की एक विशेषता है जिसका आधार अर्जित परिस्थिति है। यह व्यक्तिगत उपलब्धि पर निर्भर करती है। इस व्यवस्था में शीर्ष गतिशीलता संभव है। वर्ग व्यक्तियों का एक ऐसा समूह है जिनकी किसी समाज में समान परिस्थिति, पद स्तर और साझा जीवन शैली होती है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से सही कूट को, निम्न में से सही कूट के संबंध को चुनिए। सामाजिक स्तरीकरण की प्रकार्यात्मक व्याख्या की है। पहला दिया गया है पार्सन्स ने, दूसरा दिया गया लास्की ने, तीसरा दिया गया डेविस और मूर ने और चौथा है ट्यूमन ने। नीचे कूट दिया गया है, इन्हीं की सहायता से हमें सही उत्तर का चुनाव करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि एक, तीन और चार जो है ये जो है सही। एक, तीन और चार से क्या तात्पर्य है? एक, तीन, चार का मतलब यह है कि पार्सन्स, डेविस एवं मूर और ट्यूमिन, ठीक है। सामाजिक स्तरीकरण की प्रकार्यात्मक व्याख्या करने वाले का समूह निम्नलिखित है, जैसे कि पार्सन्स, डेविस एवं मूर और ट्यूमिन, ठीक है। क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, मेलविन ट्यूमिन द्वारा बताए गए बताए सामाजिक स्तरीकरण विभिन्न प्रक्रियाओं का सही क्रम बताइए। मेलविन ट्यूमिन द्वारा बताए सामाजिक स्तरीकरण विभिन्न प्रक्रियाओं का सही क्रम बताइए। सही क्रम क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि विभेदीकरण, श्रेणीकरण, मूल्यांकन और पुरस्कृत पुरस्कृत, ठीक है। ट्यूमन ने अपनी पुस्तक सामाजिक स्तरीकरण यानी कि सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में बताया कि सामाजिक स्तरीकरण आवश्यक रूप से किसी सामाजिक समूह में विभाजन है जो शक्ति, संपत्ति, सामाजिक मूल्यांकन अथवा मनोवैज्ञानिक दृष्टि से असमान होती है। इन्हें इन्होंने जो है स्तरीकरण की प्रक्रिया को क्रमवार समझाया है जो निम्नलिखित हैं, जैसे कि विभेदीकरण, उसके बाद श्रेणीकरण, फिर मूल्यांकन और लास्ट में पुरस्कृत। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन स्तरीकरण के विरोधी विचारक थे? ऑप्शन नंबर ए है Dahrendorf, Karl Marx, G Laski. Option number B है सी डब्ल्यू मिल्स, टी पार्सन्स और डेविस तथा मूर। ऑप्शन नंबर सी है Melvin Tumin, Dahrendorf, Karl Marx और लास्ट है option number D T Parsons, M Toulmin और डेरेनडार्फ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मेलविन ट्यूमिन, डेरेनडार्फ और कार्ल मार्क्स, ठीक है।
मेलविन ट्यूलबिन स्तरीकरण के प्रकार्यवादी विचार के आलोचक रहे हैं। ये समाज में स्तरीकरण को ठीक नहीं मानते। डेरेनडार्फ संघर्षात्मक प्रकार्यवादी हैं, जिन्होंने अपनी धारणा में व्यक्त किया है कि संघर्ष सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रकार्यात्मक है। कार्ल मार्क्स सामाजिक स्तरीकरण के विरोधी थे। वे समाजवादी समाज की कल्पना जो है करते थे। अन्य विद्वान जैसे हैं कि Parsons Parsons G Laski, C W Mills, Davis और मूर ने समाज में स्तरीकरण की आवश्यकता को स्वीकार किया है। पार्सन्स सामाजिक अधिक, अधिकार वितरण की प्रणाली को स्वीकार करते हैं एवं समाज की विभाजन आदि आधारित व्यवस्था को स्वीकार करते हैं। कुछ ऐसे ही विचार जो है सी राइट मिल्स का भी है। अपने स्तरीकरण संबंधी विचार में शक्ति को महत्वपूर्ण मानते हैं तथा अमेरिकी समाज में शक्ति अभिनत की बात करते हैं। जी लास्की राज्य की व्यवस्था का समर्थन करते हैं तथा सामाजिक विभाजन को स्वीकार करते हैं। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण अध्ययन है क्या है? ऑप्शन नंबर ए सामाजिक समस्याओं का, ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक अन्याय का, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक असमानताओं का और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सामाजिक विघटन का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सामाजिक असमानताओं का। सामाजिक स्तरीकरण क्या है? सामाजिक स्तरीकरण किसी सामाजिक व्यवस्था में प्रतिष्ठा, प्रभाव, शक्ति, संपत्ति तथा सुविधाओं आदि की भिन्नता के आधार पर परिस्थितियों एवं भूमिकाओं की एक अपेक्षाकृत अस्थायी श्रेणीबद्ध को सामाजिक स्तरीकरण से संबंधित करते हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सामाजिक स्तरीकरण हेतु प्रकार्यात्मक रूप से उप, उपादेय नहीं है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है यह अवसर उपलब्ध कराने में मदद करता है। ऑप्शन नंबर बी है यह जुझारूपन का भाव उत्पन्न करता है। ऑप्शन नंबर सी है यह समाज में प्रत्येक जिम्मेदारी निर्धारित करने में सहायक होता है। और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी यह समाज में अयोग्य व्यक्ति की पहचान में सहायक होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यह जो है जुझारूपन का भाव उत्पन्न करता है। क्या करता है? यह जो है जुझारूपन का भाव जो है उत्पन्न करता है। ठीक है, मानव समाज में व्यक्तियों के बीच समानताएं ही नहीं पाई जाती वरन उनके विभिन्नताएं भी जो है देखने को मिलती हैं। संसार में प्रत्येक व्यक्ति में कुछ ना कुछ उसकी जो है अपनी विशेषताएं होती हैं जो दूसरों में नहीं पाई जाती हैं। ऐसा ही भेद हमें समूह में दृष्टिगोचर होता है। अतः इन अंतरों को जो है हम दो श्रेणियों में विभाजित कर सकते हैं, जैसा कि पहला है व्यक्तिगत विभेदीकरण और व्यक्तिगत विभेदीकरण और दूसरा है सामाजिक विभेदीकरण। ठीक है, सामाजिक विभेदीकरण चार आधार पर प्रस्तुत किए गए हैं। पहला है प्रकार, दूसरा दिया गया है संस्कृत, तीसरा है रुचि और चौथा है क्रम विन्यास।
सामाजिक स्तरीकरण के प्रकार्यवादी दृष्टिकोण को दो अमेरिकी समाजशास्त्री यानी कि किंग्सले डेविस व विल्बर्ट मूर ने प्रस्तुत किया है। सामाजिक स्तरीकरण हेतु प्रकार्यात्मक रूप से यह जुझारूपन का भाव उत्पन्न नहीं करता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण के मापदंड हैं। पहला दिया गया है शक्ति प्रतिष्ठा, दूसरा दिया गया प्रतिष्ठा पद, तीसरा दिया गया शक्ति पद और चौथा दिया गया है शक्ति पद और प्रतिष्ठा। नीचे कूट दिया गया है, इन्हीं की सहायता से मैं सही उत्तर का चुनाव करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि केवल चार जो है सही, यानी कि शक्ति पद और प्रतिष्ठा। शक्ति पद तथा प्रतिष्ठा सामाजिक स्तरीकरण के मापदंड हैं। जिस वर्ग ने जिन्सबर्ग के अनुसार सामाजिक स्तरीकरण समाज का उन अस्थायी समूहों तथा श्रेणियों में विभाजन है जो परस्पर श्रेष्ठता एवं अधीनता के संबंधों द्वारा संबद्ध होते हैं। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, जाति प्रथा का मूलभूत अभिलक्षण है। पहला दिया गया है ऑप्शन नंबर ए समानता, दूसरा है पदानुक्रम, तीसरा है समान प्रस्थिति और चौथा दिया गया है खुलापन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पदानुक्रम। पदानुक्रम जाति व्यवस्था का मूलभूत अभिलक्षण है। जे एच हट्टन के अनुसार जात एक ऐसी व्यवस्था है जिसके अंतर्गत एक समाज कई कई जो है स्वकेंद्रित एवं एक दूसरे से पूर्णतः अलग इकाइयों यानी कि जातियों में बांटा होता है। इन जातियों के मध्य पारस्परिक संबंध उच्चता एवं निम्नता पर आधारित सांस्कृतिक रूप से निर्धारित होता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, स्तरीकरण में सामाजिक प्रतिरूप होता है क्योंकि ऑप्शन नंबर ए प्रत्येक पीढ़ी को नए सिरे से मूल्यों से अवगत करवाना होता है। ऑप्शन नंबर बी मूल्य एवं स्वकृत सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखते हैं। ऑप्शन नंबर सी राजनीतिक, धार्मिक, आर्थिक एवं शैक्षिक संस्थान प्रभावित होते हैं। और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपर्युक्त सभी। किसी सामाजिक व्यवस्था में प्रतिष्ठा, प्रभाव, शक्ति, संपत्ति तथा सुविधाएं आदि की भिन्नता के आधार पर परिस्थितियों एवं भूमिकाओं की एक अपेक्षाकृत अस्थायी श्रेणीबद्धता को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। ठीक है, सामाजिक स्तरीकरण के दो आधार जो है बताए गए हैं। पहला है पहला है जो है प्राणी शास्त्रीय आधार, लिंग, आयु, प्रजाति, जन्म, शारीरिक व बौद्धिक कुशलता। और दूसरा दिया गया है सामाजिक संस्कृत आधार यानी कि संपत्ति, अमीर गरीब, व्यवसाय यानी कि मानसिक कार्य, श्रेष्ठ शारीरिक कार्य नियम और धार्मिक ज्ञान, राजनीतिक शक्ति। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित लेखकों के स्तरीकरण के सैद्धांतिक अध्ययन को कालक्रम के अनुसार बताइए। ऑप्शन नंबर ए दिया गया Max Weber, Karl Marx, Robert Lynd, C W Mills. Option number B है Karl Marx, C W Mills, Max Weber और Robert Lynd. Option number C Karl Marx, Max Weber, C W Mills और रॉबर्ट लिंड। और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी Karl Marx, Max Weber, Robert Lynd और सी डब्ल्यू मिल्स। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Karl Marx, Max Weber, Robert Lynd और सी डब्ल्यू मिल्स। लेखकों का स्तरीकरण के सैद्धांतिक अध्ययन के कालक्रम इस प्रकार हैं, जैसे कि पहले नंबर पे आते हैं कार्ल मार्क्स। पहले नंबर पे कौन आते हैं? पहले नंबर पे आते हैं कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स हैं 1818 से कब तक रहा है इनका वो 1818 से अठारह तक। कब तक? अठारह तक, ठीक है। 1818 से अठारह तक कार्ल मार्क्स का रहा है। दूसरे हैं मैक्स वेबर। मैक्स वेबर का कब से कब तक रहा? मैक्स वेबर का रहा है अठारह से कितना? अठारह से 1920 तक, 1920 तक। तीसरा समय काल रहा है रॉबर्ट लिंड का। रॉबर्ट लिंड का रहा है अठारह यानी कि 1879 से 1949 तक, 1949 तक। और चौथे हैं सी डब्ल्यू लिंस मिल्स, ठीक है। सी डब्ल्यू मिल्स का समयकाल रहा है 1916 से 1916 से उन्नीस सौ बासठ तक, यानी कि कार्ल मार्क्स का 1818 से अठारह ईस्वी तक, मैक्स वेबर का अठारह से 1920 ईस्वी तक, रॉबर्ट लिंड का 1879 से 1949 तक और सी डब्ल्यू मिल्स का 1916 से 1962 तक, ठीक है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सामाजिक स्तरीकरण की अवधारणा को दर्शाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, वह समाज जिसमें लोगों को सामाजिक पुरस्कार प्राप्त नहीं है। ऑप्शन नंबर बी है, जनसंख्या की विभिन्नता को क्रमबद्धता के आधार पर सामाजिक समूह में बांटा जाता है। ऑप्शन नंबर सी है, सामाजिक समूहों को धन और प्रतिष्ठा सामान्य रूप से पर्याप्त प्राप्त नहीं है। और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी, सामाजिक समूहों का राजनीतिक शक्ति सामान्य रूप से पर्याप्त नहीं है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सामाजिक स्तरीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें किसी सामाजिक व्यवस्था में व्यक्तियों का ऊंच नीच के क्रम विन्यास में विभाजन होता है। जनसंख्या की विभिन्नता को क्रमबद्धता के आधार पर सामाजिक समूह में बांटा जाता है। यह कथन सामाजिक स्तरीकरण की अवधारणा को दर्शाता है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा सिद्धांत इस बात पर जोर देता है कि सामाजिक स्तरीकरण में व्यक्तियों का एकीकरण व्यक्ति के गुणों या पुरस्कार पर न हो कर जो है प्रकार्यों के आधार पर होता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया मार्क्सवादी सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी प्रक्रियावादी सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी सांस्कृतिक सिद्धांत और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी संरचनात्मक सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रक्रियावादी सिद्धांत। प्रक्रियावादी सिद्धांत इस बात पर जोर देता है कि सामाजिक स्तरीकरण में व्यक्तियों का एकीकरण व्यक्ति के गुणों या पुरस्कार पर न होकर प्रकार्यों के आधार पर होता है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन किंग्सले डेविस के सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत का आलोचक है? ऑप्शन नंबर ए है Louis Dumont, option number B M M Toulmin, option number C Robert Merton और लास्ट है option number D Talcott Parsons. Friends, यह क्वेश्चन आप लोगों से पिछले practice set में पूछा गया था जिसका मैक्सिमम लोगों ने सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एम एम ट्यूमिन ने। ठीक है, किंग्सले डेविस के सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत के आलोचक एम एम ट्यूमिन है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, जातीयता नस्ली नस्लीयम नस्लीयम मध्यवाद का एक प्रकार है जो एक समूह की निम्न में से किसकी श्रेष्ठता की भावना पर आधारित है? ऑप्शन नंबर ए है सामाजिक एवं आर्थिक विकास, ऑप्शन नंबर बी है सांस्कृतिक विकास, ऑप्शन नंबर सी जैविक देन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी तांत्रिकीय विकास। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि हमारे practice set के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में जरूर कंसिडर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।